Hello guys and welcome back. So अगर आपने अभी तक मेरे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारे मेन चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं और सेकंड चैनल का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप सभी में किसी को भी मुझसे कुछ पूछना है या फिर कोई हेल्प चाहिए तो मुझसे हेल्प ले सकते हो, वो भी इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर कर। If you want. Mister Hong को देखते हैं जिनकी हालत ख़राब हो ही जा रही थी। इसके बाद शुआन शुआन को पता चलता है कि कुछ गलत हो रहा है। अगर मिस्टर होंग अंदर होते तो उन्होंने गेट खोल देना चाहिए था। यान जी को कॉल करती है और यान जी गेट खोलने वाले को लेकर वहाँ पहुँचता है। मिस्टर होंग वहाँ पर बेहोश पड़े हुए थे। इसके बाद उन्हें उठाकर हॉस्पिटल ले जाया जाता है। यहाँ पर शुआन शुआन घर में एंटर करती है तो वो एक सीक्रेट डोर को खोज लेती है और कहती है कि इतना सीक्रेट डोर यहाँ पर कैसे हो सकता है। इसका जब वो उसमें एंटर करती है तो वहाँ पर जो मिस्टर होंग का सलाइवा पड़ा हुआ था। इसके बाद वो सबको समझ में आ जाता है और यहाँ पर जब और अंदर जाती है तो उसे कुछ ब्लड के सैंपल मिलते हैं और उसे लगता है कि शायद पता नहीं ये क्या होगा। इसके बाद मिस्टर होंग तो जाग जाते हैं, उन्हें कुछ हुआ ही नहीं था। ब्लड का सैंपल लेकर ये चिन को कॉल लगाती है बट ये चिन कॉल उठाता नहीं है। इसके बाद वो उसे पार्सल कर देती है। यहीं पर जब वो ये चिन से मिलने के लिए जाती है तो यहाँ पर कुछ गुंडे आकर उसे किडनैप कर लेते हैं और ये चिन को पता भी नहीं चलता। जी और लिंग शाओ काफ़ी क्वालिटी टाइम साथ में स्पेंड करते हैं और जंगलों का माहौल दिखती है तो उसे लगता है कि लिंग शाओ छुप कर यहीं पर रहेगा बिकॉज उसके पास कोई ठिकाना नहीं है। इसके बाद वो लिंग शाओ के गले लग जाती है और कहती है कि वो नहीं चाहती कि तुम इस जंगल में रह जाओ। लिंग शाओ कहता है तुम चिंता मत करो। यहाँ पर लिंग शाओ का एक अच्छा सा घर भी बना हुआ था, मतलब जंगल में भाई साहब ने घर कब बनाया। इसके बाद वो सभी वहीं पर रहना स्टार्ट करते हैं और जान जी को लिंग शाओ के साथ रहकर काफ़ी अच्छा भी लगता है। फिर रेचन को ब्लड का सैंपल मिल जाता है। इसके बाद वो सोचता है कि आखिर ये क्या हो सकता है। इसके बाद उस पर स्टडी भी करता है और वो एक अच्छा साइंटिस्ट तो है भी। इसके बाद उसे सब कुछ जांच परख कर काफ़ी कुछ पता चल जाता है और वो उसके बारे में सोचता है कि वही एंजाइम और इस ब्लड में कुछ खास बात है। शुआन शुआन को कॉल भी लगाता है बट शुआन शुआन का कोई भी पता नहीं था। यहीं पर शुआन शुआन की मॉम सुबह यांजी को बताती हैं कि शुआन शुआन को किडनैप हो गया है और जो किडनैपर है वो उनसे फिरौती मांग रहा है। तभी उसकी मॉम कहती है कि उन्हें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता पैसों से, बस उनकी बेटी को बचा ले जाए, वो सब कुछ देने के लिए तैयार है क्योंकि वो इनकी इकलौती बेटी है। तभी यहाँ पे यांजी कहता है कि वो उसे बचा लेगा। लिंगशा और जियांगी जब ये न्यूज़ सुनते हैं कि शुआन शुआन किडनैप हो गई, इसके बाद वो वापस आती है। नहीं पर यान जी उससे बात करते सारी सच्चाई बताता है कि आखिर क्या क्या हो रहा है। इसके बाद यान जी काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है, इकलौती बेस्ट फ्रेंड थी। यहीं पर मिस्टर होंग लिंगशा को पकड़ने का एक मास्टर प्लान बनाने के लिए तैयार थे और वो चाहते थे कि लिंगशा जल्दी से जल्दी पकड़ा जाए। तो ये सब कुछ स्टोरी एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे उन्होंने लिंगशाओ के ऊपर कई सारे डोरे डाले पर लिंगशाओ का कुछ हुआ ही नहीं। इतने सारे मास्टर प्लान बनाए पर लिंगशाओ ने सब कुछ फेल कर दिया। इसके बाद वो उस खबरी को भी मार देते हैं जो कि उनकी इतनी हेल्प कर रहा था। वहीं पर ये चैन यान जी को उसके बारे में बताता है कि उसने कुछ अजीब सा पाया उस ब्लड में। ये चैन के पीछे कुछ गुंडे पड़ जाते हैं बिकॉज ये मिस्टर होंग ने भेजे थे। उन्हें पता चल गया था कि ये चैन के पास लिंगशाओ का ब्लड है और कुछ सैंपल जो कि मिस्टर होंग के काम आ सकते हैं। इसके बाद ये चेन भी उन गुंडों का काफ़ी सामना करता है बट गुंडों के पास हथियार थे। इसके बाद वो डरने लगता है। यहीं पर लिंगशाओ बीच में टपक पड़ता है। इसके बाद वो यहाँ पर उन गुंडों की काफ़ी अच्छी धुलाई करता है और ये चेन उसे थैंक यू बोलता है और उसे लिंगशाओ की सच्चाई तो पता ही थी, इसलिए वो ज़्यादा सरप्राइज नहीं होता।
ये चिन और यान जी दोनों को ही पता चल गया था। इसके बाद वो दोनों मिलकर जांग जी घर पर आते हैं। तभी जांग जी उन्हें सब कुछ बता देती है कि वो ये सब किसी को भी नहीं बताना चाहती थी, बट अब तुम सबको पता ही चल गया है। तो हाँ, लिंग शाओ एक इमॉर्टल है और वो वही डॉर्मेंट बॉडी है जो कि जिंदा हो गई है, बट प्लीज़ उसे ड्रग की तरह ट्रीट मत करो, वो एक अच्छा इंसान है और अब मेरा boyfriend भी है, सो जाओ तुम लोग यहाँ से। तभी पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है। यहाँ पे मिस्टर होंग अभी छोटे थे और वो लिंगशाओ के साथ रहा करते थे और लिंगशाओ ने उन्हें अपने घर में पनाह दी थी और उसकी मॉम को भी। इसके बाद उसकी मॉम की हालत ख़राब जाती है और उसकी मॉम काफ़ी ज़्यादा बीमार होने लगती हैं और उनका अंत टाइम आ गया था। इसके बाद वो लिंगशाओ से वादा लेती हैं कि प्लीज़ उनके बेटे का हमेशा ख्याल रखना। तभी उनका बेटा काफ़ी ज़्यादा रोता है। मिस्टर होंग को अचानक से कई सारी चोटें लग जाती हैं। इसके बाद लिंगशाओ अपने वादे को पूरा करते हुए उसे अपना ब्लड देता है। लिंगशाओ अचानक ठीक हो जाता है और उसके बाद वो सोचता है कि ये मॉन्स्टर है। आफ्टर दैट वो नशे में धुत रहने लगता है। लिंगशाओ से समझाता है कि तुम्हें जागना चाहिए बिकॉज तो तुम ऐसे पागल नहीं बनकर रह सकते, तुम्हारी मॉम ने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं। उसके मन में लालच तो आ ही चुका था और कहता है कि क्या तुम मुझे अपना ब्लड दोगे, हम दोनों मिलकर दुनिया पर राज कर सकते हैं बिकॉज तुम कभी मरोगे नहीं और तुम मुझे भी जिंदा रख सकते हो। यहाँ पे लिंगशाओ कहता है कि ये सब बकवास मेरे सामने नहीं चलेगी। इसके बाद उसे एक पंच मारता है और कहता है कि चले जाओ यहाँ से बिकॉज तुम्हारी ग्रीडीनेस मुझे नहीं लगता कभी खत्म हो सकती है। मैंने तुम्हें एक बार बचाया बट हर बार नहीं बचाऊंगा। इसके बाद मिस्टर होंग को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है। इसके बाद वो लिंगशाओ को अपने ट्रैप में फंसाकर उस ठंडी जगह पर भेज देते हैं। लिंगशाओ की जो सुपर पावर है वो ठंडे में काम नहीं करती और लिंगशाओ एक चलते फिरते ज़ॉम्बी की तरह उस पर लेटा रहता है। यहाँ पर मिस्टर होंग उसका सारा ब्लड ड्रेन कर लेते हैं और उसे वहीं पर मरने के लिए छोड़ देते हैं। इसके बाद मिस्टर होंग शॉन शॉन से मिलने के लिए आते हैं। इसके बाद वो लिंगशाओ अपनी सारी स्टोरी उसे सुनाते हैं और साथ में उसके साथ ड्रिंक भी करते हैं। यहाँ पर शॉन शॉन कहती है कि तुम बहुत गलत कर रहे हो, इसका अंजाम हमेशा गलत ही होगा बिकॉज जो कोई गलत करता है उसका फल उसे गलत ही मिलेगा। यहाँ पर मिस्टर होंग कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला क्योंकि उनके पास एक मास्टर प्लान है, जिसके बाद वो लिंगशाओ को पकड़ ही लेंगे। जियांग जी अभी शुआन शुआन के घर पर होती है। यहाँ पर उसकी मॉम उसे आराम करने के लिए बोलती हैं। इसके बाद ये चेन, यान जी और लिंगशाओ शुआन शुआन को पकड़ने के लिए जाती हैं। लिंगशाओ वहाँ पर पहले ही पहुंच जाता है। उसके बाद वो गुंडों को काफ़ी ज़्यादा मार पीट कर उन्हें सही कर देता है और शुआन शुआन को बचा लेता है। तभी शुआन शुआन उसे थैंक यू बोलती है, उसे रेस्ट करने के लिए बोलती है। तभी वो कहता है क्या तुम सरप्राइज नहीं हो? तभी वो कहती है कि नहीं, मुझे तुम्हारी सच्चाई पता है। तभी वो कहता है क्या तुम्हें जियांग जी ने बताया? तो वो कहती है कि नहीं, तुम्हारी सच्चाई जियांग जी मुझे कभी नहीं बताएगी। और वो उसे बताता है कि दरअसल ये मुझे खुद मिस्टर होंग ने बताया है। चिन उसे आकर गले लगा लेता है और कहता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा डर गया था। हम समझ सकते हैं कि ये चिन और शुआन शुआन दोनों एक दूसरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। मिस्टर होंग तो कबाब में हड्डी थे, मुसीबत अभी टली कहाँ थी। इसके बाद लिंगशाओ जब घर वापस आता है तो उसे यानजी कहीं नहीं मिलती और इसके बाद जब शुआन शुआन घर पर दिखती है तो उसे लगता था कि यानजी उसके घर पर होगी, बट यानजी वहाँ पर भी नहीं थे। इसकी काफ़ी वियर्ड है बिकॉज यानजी मेरी चिंता करते हुए मेरे घर पर ही रहती, वो ऐसे जा नहीं सकती, वो मेरी इकलौती बेस्ट फ्रेंड है। यहाँ पर यहाँ पर यानजी कहता है कि हाँ स्ट्रेंज तो है। इसके बाद जब लिंगशाओ वापस आता है तभी लिंगशाओ को मिस्टर होंग का कॉल आता है कि अगर उन्हें यानजी चाहिए तो लिंगशाओ को मेरे पास आना पड़ेगा।
इसके बाद लिंगशाओ उनके पास पहुंच जाता है, पर उससे पहले वो यहाँ पर जियान जी, ये चिन और शुआन शुआन से मिलकर गया था। लिंगशाओ वहाँ पर जा रहा है तो वेल प्लान्ड ही होकर जाएगा। लिंगशाओ वहाँ पर पहुंच जाता है, यहाँ पे मिस्टर होंग उसे उसी ठंडे से जगह में बंद कर देते हैं। लिंगशाओ फिर से एक डेड बॉडी की तरह बन जाता है। यहाँ पर जो प्रोफेसर हैं वो सारा ब्लड ड्रेन कर लेते हैं। मिस्टर होंग से कहते हैं कि अगर आपने इसका सारा ब्लड ड्रेन कर लिया तो ये फिर से डॉर्मेंट बॉडी बन जाएगा, लेकिन अगर आप उसका ब्लड कुछ उसमें रहने देंगे तो हमेशा जिंदा रहेगा और ब्लड देने का सोर्स बन जाएगा। इसके बाद मिस्टर होंग इस बात को मान लेते हैं। यहाँ पर जो प्रोफेसर रहते हैं उनके दिमाग में कुछ अलग ही खुराफात चल रही थी। इसके बाद यान जी को वहाँ पर ले जाया जाता है। यहाँ पर यान जी भी बेहोश थी। इसके बाद जब उसे होश आता है तो वो लिंगशाओ को अपना ब्लड देती है। इसके बाद उसका रोना स्टार्ट भी हो रहता है। यहाँ पर वो लिंगशाओ को उस कमरे से बाहर निकाल कर लाती है और कहती है कि प्लीज़ जाग जाओ, बिकॉज अब मेरी भी आंखें बंद हो रही हैं। इसके बाद लिंगशाओ जाग जाता है। यहाँ पर वो जियांग जी को भी बचा लेता है। आफ्टर दैट वो जियांग जी को घर लेकर आता है और वो जियांग जी की काफ़ी ख्याल भी करता है। लेकिन यहाँ पर जो प्रोफेसर को देखें तो उन्होंने पहले ही पुलिस को सरेंडर कर दिया था और जो मिस्टर होंग के लिए उन्होंने सारा ब्लड निकाला था उन्होंने उसको सिंक में डाल दिया था। मतलब वो अब पुलिस के साथ मिल गए थे और उन्होंने अपनी बेटी एनी को भी बचा लिया था। इसके बाद मिस्टर होंग के पास कोई भी रास्ता नहीं बचा था। इसके बाद वो कंट्री से भागने का डिसाइड करते हैं, पर लिंग शाओ उनके पीछे आ जाता है। ब्लड भी नहीं था, कुछ एक्सेस थे उनके पास ब्लड के, पर वो भी लिंग शाओ के पास थे। इसके बाद लिंग शाओ कहता है क्या तुम ये ढूंढ रहे हो? इसके बाद मिस्टर होंग डिस्परेट होकर कहते हैं कि प्लीज़ मुझे ब्लड दे दो। यहीं पर लिंग शाओ उन्हें देने के लिए तैयार नहीं था। इसके बाद उनका बुढ़ापा बाहर आने लगता है और वो एक बूढ़े इंसान में बदल जाते हैं। तभी लिंग शाओ उन्हें मारता नहीं और कहता है कि चिंता मत करो, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा। यहीं पर जो मिस्टर होंग हैं वो कहते हैं कि प्लीज़ मुझे मार दो, नहीं तो मैं जितनी बार भी आऊँगा तुम्हें मारने के तरीके ज़रूर खोज लूँगा। तभी लिंग शाओ कहता है कि ठीक है, देखते हैं। जांग जी सुबह उठती है तो लिंग शाओ को वहाँ पर नहीं पाती। इसके बाद उसमें लिंग शाओ उसके लिए नोट छोड़ कर गया था कि मैं जा रहा हूँ और प्लीज़ अपना ख्याल रखना, मेरी वजह से तुम्हें काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हुई। इसके बाद जियांग जी अपनी पुरानी लाइफ जीना स्टार्ट करती है। वो लिंगशा को अभी भी नहीं भूल पाई थी। इसके बाद अपने एक्स boyfriend के साथ घूमना स्टार्ट करती है ताकि जेलस होकर लिंगशा वापस आ जाए, पर लिंगशा ऐसा नहीं करता। इसके बाद जब वो वॉशरूम में होती है तो यहाँ पर उसके हाथ पर कट लग जाता है और वो देखती है कि वो कट अपने आप भर गया, जैसे लिंगशा के भर जाते हैं। इसके बाद सोचती है क्या मैं भी मॉन्स्टर बन गई क्या? और इसी सस्पेंस के साथ ये drama यहीं पे ख़त्म हो जाता है। दरअसल इस drama का ये फर्स्ट सीज़न था और इसका सेकंड सीज़न भी आया हुआ है। अगर आपको इसका सेकंड सीज़न चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट drama के साथ, तक के लिए बाय बाय।